हाय हेलो एवरीवन, आज हम अपने Biotechnology के चैप्टर में जो Gene therapy है उस टॉपिक को आज हम कवर करेंगे अपने इस सेशन में। तो आइए हम देखते हैं Gene therapy होता क्या है। मान लीजिए आपके बॉडी में कोई जीन है, कोई डिफेक्टिव जीन है जो कि ख़राब हो चुका है, डिफेक्टिव मतलब ख़राब हो चुका है, वैसे जीन को अगर हम नॉर्मल जीन से उसे रिप्लेस करते हैं तो उसे हम कहते हैं Gene therapy. तो किसे कहते हैं Gene therapy? डिफेक्टिव जीन को हमने नॉर्मल जीन से रिप्लेस कर दिया, उसे हम कहते हैं Gene therapy. Gene therapy तो हम समझ गए, अब ये समझेंगे कि सबसे पहले क्लिनिकल Gene therapy किसका किया गया था। तो सबसे पहले क्लिनिकल Gene therapy एक चार साल की लड़की का हुआ था, फोर ईयर ओल्ड गर्ल का हुआ था। कब हुआ था? नाइनटीन नाइन्टी में। ये याद रखना इसलिए ज़रूरी है, ये डाटा है और ये एनसीईआरटी में दिया हुआ है, तो कितना इंपॉर्टेंट है आप इसे बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो gene therapy, first clinical gene therapy किसका हुआ था? एक चार, एक चार साल की लड़की का हुआ था। कब हुआ था? नाइनटीन नाइनटी नब्बे में, नाइनटीन नाइनटी में हुआ था। उसको क्या हो गया था? एडीए डिफिशियंसी हो गया था, जिसकी वजह से उसका फर्स्ट क्लिनिकल Gene therapy किया गया। अब एडीए जो है, एडिनोसाइन डीएमिनेज जो एंजाइम है, इसकी कमी हो गई थी उसे, इसीलिए यह एंजाइम इम्यून सिस्टम के फंक्शन के लिए क्रूशियल होता है। तो उसकी इम्यूनिटी में कमी आ गई थी, उसकी इम्यून सिस्टम ख़राब हो गए थे, जिसके वजह से उसे ये एंजाइम की कमी हो गई थी। तो हमने उसका क्या किया? Gene therapy किया। ठीक है, अब Gene therapy किया तो कोई ना कोई मेथड से किया होगा। तो Gene therapy का बेसिकली तीन मेथड होता है, जिसे हम अब आगे उसके मेथड को देखेंगे और समझेंगे। तो आइए हम इसको, इसके तीन मेथड को देखते हैं। सबसे पहले हमारा बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन एक मेथड हमारा ये हो गया, दूसरा हमारा हो गया एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, और फिर जो हमारा लास्ट मेथड है वो हो गया लिम्फोसाइट कल्चर। तो बेसिकली हमारे तीन मेथड हैं Gene therapy के, जो हमारे एनसीईआरटी में मेंशन है। इसको देखते हुए मैंने ये सेशन बनाया है। तो अब इसे हम एक एक करके एक्सप्लेन करके तीनों मेथड को समझेंगे और देखेंगे इसमें क्या होता है। बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन में क्या होता है कि जो डिफेक्टिव बोन मैरो होते हैं उन्हें रिप्लेस किया जाता है। वो रिप्लेस होते हैं किन के द्वारा? नॉर्मल बोन मैरो के द्वारा। तो आप समझ लीजिए, यहीं पे कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए कि बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन में क्या होता है कि defective bone marrow are replaced by normal bone marrow. ये था हमारा बोन मैरो का ट्रांसप्लांटेशन, जो हमने बहुत ही अच्छे तरीका से समझ लिया। एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी में क्या होता है कि सपोज that किसी को एडीए एंजाइम की कमी है तो उसे हम, उस पेशेंट को हम इंजेक्ट कर देते हैं एडीए का। तो जो भी हमारा एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी होता है, एक बार फिर से आप समझे, इसमें डायरेक्ट पेशेंट को इंजेक्ट कर दिया जाता है जिस एंजाइम की उसे कमी रहती है। तो यहाँ पे एग्जांपल से समझ सकते हैं। ये था हमारा एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, जिसमें एडीए क्या किया जाता है, इनडायरेक्ट इंजेक्ट किया जा रहा है पेशेंट को। अभी जो हमने दो मेथड किया, बोन मैरो ट्रांसप्लांटेशन और दूसरा एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी, इनके साथ एक दिक्कत है। दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि ये टेम्प्रोरी है, ये परमानेंट नहीं है। तो अभी हमें क्या ज़रूरत है, एक परमानेंट मेथड देखने की। तो उस परमानेंट मेथड को देखने के लिए हम देखेंगे लिम्फोसाइट कल्चर। ठीक है, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं अगला जो हमारा है लिम्फोसाइट कल्चर।
मान लीजिए आपके पास कोई पेशेंट आया और उस पेशेंट का एक जीन डिफेक्ट हो गया है, वो जीन डिफेक्ट हो गया है जो जीन फंक्शन करता है एडीए के लिए। तो आप क्या करोगे, एकदम सिंपल है, आप तो उस जीन को रिप्लेस करोगे। तो लेकिन यहाँ ये देखने वाली बात है कि आप उस जीन को कैसे रिप्लेस करोगे। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसका लिम्फोसाइट, पेशेंट का लिम्फोसाइट को रिमूव करना पड़ेगा। रिमूव करने के बाद क्या करना पड़ेगा, आपको एक ऐसा जीन को इंट्रोड्यूस करना पड़ेगा जो जीन रिस्पॉन्सिबल है एडीए के लिए। तो मान लीजिए हम यहाँ यूज करेंगे, हेल्प लेंगे रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का। उसमें क्या होगा कि आपको मालूम है रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी के लिए एक कॉमन वेक्टर हम यूज करते हैं एनिमल्स में, तो वो हमारा है रेट्रोवायरस। हम क्या करेंगे, उस जीन में रेट्रोवायरस को इंट्रोड्यूस कर देंगे। ठीक है,
एक बार फिर से देखें हम लोगों ने क्या किया, लिम्फोसाइट को पेशेंट से रिमूव किया और उस जीन में हम लोगों ने रेट्रोवायरस के थ्रू जीन को इंट्रोड्यूस कर दिया। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे पास जो मान लीजिए लिम्फोसाइट तो हमारे पास बाहर है जिसमें हम लोगों ने रेट्रोवायरस को इंट्रोड्यूस किया है, उस जीन को हम क्या करेंगे, पेशेंट को लौटा देंगे। तो ये था हमारा लिम्फोसाइट कल्चर। इसमें क्या कि पेशेंट से लिम्फोसाइट हम लोगों ने निकाला, उसके बाद फिर रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी हेल्प के साथ हमने उसे रेट्रोवायरस में डाला और उस लिम्फोसाइट को हमने पेशेंट को वापस कर दिया। तो ये हमारा था लिम्फोसाइट कल्चर। अब इसमें क्या, इसमें भी एक दिक्कत वाली बात यह है कि ये भी परमानेंट नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपको पता है लिम्फोसाइट एक सेल है और लिम्फोसाइट क्या होता है, इमोर्टल होता है। इमोर्टल मतलब ये अमर नहीं होते हैं, मतलब अमर नहीं होते। अमर तो एक ही एक ही इंसान है ना, वो है हमारे मुन्ना भैया, आपको भी मालूम है। लेकिन यहाँ क्या है कि लिम्फोसाइट इमोर्टल है, तो इनके लिए क्या करना पड़ेगा, ये प्रोसेस हमें बार बार करता रहना पड़ेगा, लिम्फोसाइट को बार बार डालना डालना पड़ेगा ये करने के लिए। हमने पूरे Gene therapy, जो हमारा Biotechnology का टॉपिक था Gene therapy, हमने उसे कंप्लीट कर लिया है। बहुत ही अच्छे तरीक़ा से एक एक चीज़ को हमने एक्सप्लेन कर दिया है, थ्रू एनसीईआरटी किया है, एनसीईआरटी से कहीं बाहर का नहीं किया। तो आप ज़रूर इस video को देखने के बाद एक बार एनसीईआरटी पढ़ें ताकि आपको मालूम चले कि हमने आपको क्या बताया, कितना सही बताया। Okay, thank you.